कहा जाता है कि अंधेरे को कोस में से अच्छा होता है रोशनी के लिए एक दीपक जलाना मतलब यह है कि हमें पेड लगाने के यह शुरुवात करिये दिनी चाहिए किसके यह किसी शुख घड़ी का इंतजार नहीं करना चाहिए और तभी हमारी धर्ती हरी भरी बनी रहेगी तभी हमारी सरकार की परिकल्पना साकार होगा और तभी हर्यालिन मिशिट का उद्दी शिफी पूरा होगा आओ पेड़ लगाए हरा तिहार तभी हमारी लुक्तम संतति देख दिने सुख पाए देख इने सुख पाए इनसे पाकर आशत सारा अपना रोग भगाए पेड लगा कर मान सुन को धर्ते पर बंस आए सीच सीच कर खेतों को हमपूप पसर उप जाए आओ पेड लगाए हरा तिहार तो पेड लगाए हरा तो कहा जाता है कि अंधेरे को गोसने से अच्छा होता है रोश्णी के लिए एक दीपक जलाना मतलब यह है कि हमें पेड लगाने के यह शुरुवात करही देनी चाहिए इसके है किसी शुख घड़ी का इंतजार नहीं करना चाहिए और तभी हमारी धर्ती हरी भरी बनी रहेगी तभी हमारी सरकार की परिकल्पना साकार होगा और तभी हर्याली मिशिट का उद्दी शिफी पूरा होगा आओ पीर लगाए हरा तभी हर्याली मिशिट का इंतजार नहीं करना चाहिए दोस्तों आज बिस्व परियावरण दिवस के उपलक्स में आप सभी लोगों को में वधाई और सुपकामना देते हुए आज के लिए एक बिसेस वात यह है कि हम सब कहीं ना कहीं इस प्रक्रती से जुड़े हुए हैं और इस प्रक्रती को हमको समार के रखना है इस बिचार से आप लोग जहां कहीं भी हो अपने निवास स्थान पर या जहां भी हो वहाँ पर आप आज के दिन संकल्प करें कि हम एक ब्रक्ष एक पौधा अवसी लगाएंगे क्योंकि पेड़ पौधे बनस्पती यही हमारा जीवन है यह आप मान के चलना क्योंकि इसी से हमको जीवन दायनी आक्सीदन मिलती है हमारे गुरुदेव नीम करोली वाले वावा ने भी यही एक उपदेश लिया था बहुत सार्थक रूप से कि बच्चों जहां भी रहो पेड़ पदों को आप सुरक्षित रखना यही हमारा जीवन है और यही हमको सारे विश्व को आक्सीदन देने वाला जीवन देने वाला है यही एक आधार है विश्व का इसको आप सुरक्षित रखेंगे तो आप भी सुरक्षित रहेंगे मानव जाती सुरक्षित रहेगी ये हमारे गुरुदेब नीम करोली वाले वावार ने उपदेश दिया था आप लोगों से भी निवेद हैं कि इस पर्यावरान दिवस के उसमें आप संकल्प लें कि एक प्रक्ष हम अवश्री लगाएंगे इसमें कोई कठनाई नहीं है इसमें कोई कठन कारे भी नहीं है कोई खर्च भी नहीं है आप अल्प समय में अल्प धन खर्च करके एक ब्रक्ष एक पौधा अवश्री लगा सकते हैं इसी के साथ आज आपको कुछ उपाय भी जीवन उपयोगी उपाय भी आप लोगों को बताते हैं गुरु देप की क्रपा से बर्तमान समय में जो समय चल रहा है महामारी का उसमें हमारी इम्यूनिटी बढ़ी हुई होना चाहिए यदि वह नहीं है तो हमको यह बीमारी लगने का भे रह सकता है लेकिन उससे डर्णा नहीं है आप अपने को इम्यूनिटी बढ़ाना के उपाय करिएगा साम को सोते समय दूद में थोड़ी हल्दी डाल कर गुन गुना करके उसको पीजिएगा इसी प्रकार काली मिर्च जो सब लोग ने इसका नाम सुना होगा जो हमारे किचन में राप्त होती ही है उस काली मिर्च के कुछ उपाय हो आपको बताते हैं यदि आप किसी कारे से जा रहे हैं बहुत जरूरी जो आपको आपके होने के लिए बहुत जरूरी है कि ये होना ही चाहिए तो आप नो काली मिर्च लीजिएगा अपने गुरू मंतर का जाप करें और उस पर फूप मारें और उन नो काली मिर्च को आप खा लें पानी नहीं पियें उसका जो रस जागा सरीर में उसको आप जाने दीजिएगा कोई भैकी वात नहीं आप जिस कार के लिए जिसके पास पहुंचेंगे वह व्यक्ति आपका कार अवस ही करेगा यह एमान का चलना और उस काली मिर्च के रस जाने से सरीर में एक रक्षा कवश सरीर पर बन जाता है किसी भी प्रकार का कोई बायरस हो वह आपके सरीर में प्रविश नहीं करेगा एक दूसरी वाद यह है कि यदि आप कर्ज में डूबे हैं या कर्ज है आपके उपर तो ये उपाय आप अबस करें आप ग्यारा काली मिर्च लें अमावश्या हो या पूर्णी मा हो ग्यारा काली मिर्च और गौमती चक्र ही नाम सुना होगा आपने ग्यारा गौमती चक्र भी नहीं और ग्यारा ताजे गुलाब के फूल इन सबको आप एक पीले वस्तर पर रखकर इनके उपर आपको गायत्री मंत्र 21 वार पढ़ना है तीनों चीज़ों पर और उसके बाद एक मंत्र और है ओम श्रीम श्रीय नमहा यह भी आपको 21-21 वार पढ़कर उन पर रखना है और उस पीले बस्तर को आप ओटली बनाकर अपने पूजर स्थल पर रखें अपने गल्ले में रखें और धूप दीप देकर विदीवत उसको अपने गल्ले में रखें आपको यह देखकर आश्चर होगा कि कुछ ही दनों में धना आगमन होना सुरू हो गया है और कर्ज आपका कब कैसे खत्म हो गया यह आपको पता ही नहीं चलेगा तो दोस्तों यह दो अपाय आपको बताएं और फिर से मैं आप सिर्फ निविदन करता हूँ की यह देखिए यह एक पीपल का ब्रक्ष है जो हमने आज लेकर आया है और इसको हमको लगाना है और हमने इसको गंबले में लगाया है इसके नीचे एक छोटा पीपल का वरक्ष है इसको पारस पीपल बोलते हैं पारस पीपल देखिएगा ये ये एक बड़ा पीपल का पौधा उसके नीचे एक छोटा पौधा है वह पारस पीपल है इस पारस पीपल की विशेष्टा इसके नीचे अमावश्या हो पूर्डीमा हो चवुदस हो आप सरसों के तेल का दीपक जलाएंगे चार बत्ती वाला दीपक जलाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा ठीक है ये चोटा पोदा है इसका पीपल का व्रक्ष बहुत बिसाल होता है आपकी कोई समस्या है बहुत निश्चित रूट से दूर हो जाएगी उसका समाधार होगा एक कुपार और सुन लीजिए आप आज के दिन विशेष् एक जटा वाला नारियल ले और एक नारियल की गिरी जो नारियल के अंदर नारियल गोला कहलाता है उस नारियल गोले को थोड़ा सा काटकर मूँ बनाए उपर उसमें आधे में शक्कर आधे में घी सुद्ध भरकर वो ढखन लगाए और एक कोरे सुद्ध सफेद बस्तर मे उसको बाने और बानने से पहले सबेत कुर्य कादच पर अपनी समस्या एक ही समस्या लिखना है लिखकर उसके अंदर रखकर उस सबेत कपड़े में बान कर और उसको गुरू ये सब आपको एक दिन पहले तयारी कर लेना गुरुवार के दिन सुबह हैं आपको कोई टोके नहीं कि आप कहा जा रहा है क्या कर रहा है और मालोग आपको कोई मिलवी जाया तो आप उसको उत्तर नहीं देंगे आप चुपचाप जाकर किसी ब्रक्ष पीपल ब्रक्ष के नीचे उसको किसी लकडी के आउजार से खोध कर पीपल ब्रक्ष के नीचे जड़ में उसको गार देना है और एक जो जटावाला नारिय लिया है वोह आप वहाँपर रखे साथ में जल का लोटा भी ले जाए और जल चढ़ाए पीपल ब्रक्ष से ब्रह्म देव से आप प्राथना करें कि मेरी यह समस्चा है इसके लिए आप से मैं अरजी लगाने आया हूँ आप इसको पूर्ण करें इसमें सबलता प्रदान करें और एक परक्रमा देकर पीछे लोट के नहीं देखना आप अपने घरा जाईएगा गारंटी है छे महिने के अंदर में वह कार आपका हो जाएगा और यदि किसी कारण से पूरु जन्म के करमों के कारण यदि नहीं होता तो आप इसको फिर से करिएगा ये निश्चित रूप से आपको कारण में सबलता प्रदान करेंगा जै मातादी जै महाकाली जै गुरु देग